नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 15 नवंबर। चलिए जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। इंजीनियरों के लिए निकाली गई 100 से ज्यादा vacancy. National building construction corporation ने सिविल इंजीनियर के पद पर 80 और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के पद पर 20 वैकेंसी निकाली है। ये भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट पर निकाली गई हैं। इच्छुक उम्मीदवार www.nbccindia.com पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, सिविल इंजीनियर को कम से कम साठ फीसदी अंकों के साथ सिविल इंजीनियर में बीई, बीटेक, एससी, एसटी और दिव्यांग उम्मीदवारों को मार्क्स में पांच फीसदी की छूट मिलेगी। वहीं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को कम से कम साठ फीसदी अंकों के साथ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीई, बीटेक, एससी, एसटी और दिव्यांग उम्मीदवारों को मार्क्स में पांच फीसदी की छूट मिलेगी। Bihar के पर्यटन स्थल में Munger के किला में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। लोग इस किले को मीर कासिम के किले के नाम से भी जानते हैं। इस किले का निर्माण कब हुआ इसको लेकर संदेह है, क्योंकि कई इतिहासकार इसे महाभारत काल से भी जोड़ते हैं। पवित्र नदी गंगा के किनारे यह किला एक पहाड़ पर स्थित है। भारत के अन्य किलों की भांति यह किला भी अद्भुत वास्तुकला के लिए जाना जाता है। इस ऐतिहासिक संरचना का भ्रमण कर आप Bihar के अतीत को कुछ हद तक समझ सकते हैं। यह एक घेराबंद किला है जिसके चारों ओर चार द्वार बने हुए हैं। यह किला दो पहाड़ियों के साथ लगभग 222 एकड़ में फैला हुआ है। किले के अंदर प्रवेश करते ही आपको कई कब्रों और स्मारक दिखेंगे, जिसमें शाह सुजा का महल, पीर शाह का मकबरा, चंडी स्थान मंदिर शामिल है। शिक्षक नियोजन को लेकर सरकार ने जारी किया अपना आदेश। शिक्षक नियोजन को लेकर सरकार ने बड़ा आदेश जारी किया है, जिसके तहत शिक्षा विभाग ने सभी नियोजन इकाइयों को शिक्षक अभ्यर्थियों की मेधा सूची जिले की वेबसाइट पर अपलोड करने का निर्देश दिया है। इसके लिए निदेशक प्राथमिक शिक्षा डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र जारी कर दिया है। पत्र में साफ तौर पर कहा गया है कि Patna हाईकोर्ट ने वर्ग एक से लेकर पांच तक के अभ्यर्थियों की मेधा सूची में डीएलएड और बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों को एक साथ सम्मिलित करते हुए मेधा सूची तैयार करने एवं नियुक्ति की कार्रवाई करने का आदेश जारी किया है। अदालत के आदेश के अनुपालन में सभी नियोजन इकाइयों को निर्देश दे दिया गया है कि संबंधित सभी नियोजन इकाई वर्ग एक से लेकर पांच तक के अभ्यर्थियों के संयुक्त रूप से तैयार किए गए मेधा सूची को 28 November 2020 तक संबंधित जिला के वेबसाइट पर अपलोड कर दें। Bihar में Bengal की तरह local train का परिचालन होगा शुरू। Bihar Dainik Yatri Sangh ने local train की संख्या बढ़ाने की मांग की है, जिसके तहत दैनिक यात्रियों की परेशानी खत्म होने वाली है। संघ ने साफ कहा है कि जिस तरह Railway मंत्रालय के आदेशानुसार पश्चिम Bengal में local train सुबह आठ से ग्यारह बजे तक और शाम चार बजे से साढ़े आठ बजे तक चलाई जाती है, उसी तरह राज्य में भी local ट्रेनों का परिचालन सुबह आठ से ग्यारह बजे तक और शाम साढ़े चार से साढ़े आठ बजे तक करवाया जाए। संघ के महासचिव नंद किशोर प्रसाद ने इस बात की जानकारी दी है और कहा है कि सवारी गाड़ियों की कमी से निजी कर्मचारी, मजदूर, सब्जी दूध बेचने वाले यात्री, मरीज, महिलाओं और दैनिक यात्रियों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। मिली जानकारी के अनुसार अध्यक्ष वीरेंद्र शर्मा, मुख्य संरक्षक मंजुल कुमार दास, के बी रॉय, महेंद्र प्रसाद और अन्य लोगों की उपस्थिति में उक्त फैसला सुनाया गया है।
Bihar में कोरोना के मिले 500 से ज्यादा मामले। Bihar में कोरोना प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 588 मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख छब्बीस हजार छह सौ उनहत्तर पर पहुंच गई है। अगर हम सबसे ज्यादा प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो राजधानी Patna में एक सौ चौरासी मामले सामने आए हैं, वहीं Bhagalpur में अड़तीस मामले सामने आए हैं। Bihar में अगले पांच दिनों तक मौसम रहेगा शुष्क। Bihar में पिछले कई दिनों से मौसम पूरी तरीके से शुष्क नजर आ रहा है, जिसके बाद दिन और रात में तापमान में थोड़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रही है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले 24 घंटे के दौरान मौसम शुष्क बना रहेगा। मौसम वैज्ञानिक अमित सिन्हा का कहना है कि Bihar में मौसम में बहने वाली हवा की दिशा पश्चिम और उत्तर पश्चिमी दिशा में बनी हुई है, जिसके चलते अधिकतम और न्यूनतम तापमान में उतार चढ़ाव का दौर लगातार जारी है। जिसके बाद राज्य के चौदह शहरों की सूची में सर्वाधिक अधिकतम तापमान तैंतीस दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड supaul में सबसे कम न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव पांच डिग्री दर्ज किया गया है। मौसम वैज्ञानिक की माने तो अगले पांच दिन तक किसी बदलाव की संभावना नहीं है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे दलेर मेहंदी की। दलेर मेहंदी भारत में बॉलीवुड में जाना माना नाम है, जिनका जन्म Bihar की राजधानी Patna में 18 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। पेशे से गायक, संगीत निर्माता, गीत लेखक भी है, जिन्होंने folk rock and pop bhangra संगीत गाया है। उनका असली नाम दिलेर सिंह है, लेकिन संगीत की दुनिया में इनको दलेर मेहंदी के नाम से जाना जाता है। दलेर मेहंदी एक भारत गायक, संगीत लेखक और म्यूजिक निर्माता भी है। दलेर मेहंदी का नाता एक ऐसे परिवार से है जिसमें हमेशा से गायकों की भरमार रही है। दलेर मेहंदी ने अपनी बुलंद आवाज से सारे संगीत को दुनिया भर में लोकप्रिय बना दिया है। इसके साथ ही बॉलीवुड संगीत का पूरा श्रेय भी इन्हें जाता है। आपको बता दें, दलेर मेहंदी का पहला गाना जिसने खूब सुर्खियां बटोरी थी वो है बोलो तारा रारा। Patna में एक और कोरोना वैक्सीन का शुरू हुआ ट्रायल। पूरे देश में वर्तमान समय में कोविड 19 की परेशानी चल रही है। Bihar में भी कोविड 19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच कोविड 19 से निपटने के लिए वैज्ञानिक लगातार वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं, लेकिन अब तक सफलता नहीं मिली है। Patna एम्स में भी कोविड 19 के वैक्सीन को लेकर ट्रायल जारी है। आईसीएमआर और भारत बायोटेक द्वारा तैयार वैक्सीन के मानव परीक्षण के दो चरण को समाप्ति के बाद वैक्सीन के लिए यह तैयारी चल रही है। सोलह नवंबर से भारतीय कंपनी बायोलॉजिकल की तरफ से बनाए गए वैक्सीन का प्रयोग पहले चरण के तहत शुरू किया जाएगा, जिसके लिए एम्स Patna ने मोबाइल नंबर जारी कर दिया है। इसके तहत अब कोई भी नौ चार सात एक चार शून्य आठ आठ तीन दो पर कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, साथ ही ट्रायल का हिस्सा बन सकते हैं। BPSC की इकतीसवीं ज्यूडिशियल सर्विस एग्जाम शेड्यूल हुई जारी। Bihar लोक सेवा आयोग ने इकतीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा 2020 के लिए परीक्षा शेड्यूल जारी कर दिया है। BPSC इकतीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा 6 दिसंबर को अब आयोजित की जाएगी। परीक्षा जब आयोजित की जाएगी तब सामान्य अध्ययन का पेपर पहले शिफ्ट में सुबह साढ़े ग्यारह से दोपहर एक बजे तक और दूसरा पेपर दो से चार बजे तक आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें, परीक्षा में सभी प्रश्न ऑब्जेक्टिव होंगे। BPSC 30 नवंबर को इकतीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी करेगा। के साथ ही एडमिट कार्ड आधिकारिक वेबसाइट BPSC के B P S C dot P I H dot N I C dot I N पर जाकर डाउनलोड कर सकेंगे।
इसके लिए उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट से हॉल टिकट डाउनलोड करने के लिए अपने पंजीकरण नंबर और पासवर्ड एंटर कर एडमिट कार्ड लिंक पर क्लिक करना होगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज है, जिसके तहत उन्नीस सौ छियासी में देश की महिला टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा का जन्म आज ही के दिन हुआ था। 1830 में समाज सुधारक राजा राजमोहन रॉय आज ही के दिन इंग्लैंड रवाना हुए थे। अठारह सौ नवासी में पूर्व दिग्गज भारतीय खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर ने पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट करियर का आगाज किया था। उन्होंने आखिरी टेस्ट चौदह नवंबर दो हज़ार तेरह को वेस्ट इंडीज में खेला था। साल दो हज़ार में झारखंड भारत का अट्ठाईसवां राज्य बना था। दो हज़ार सात में Bengal की खाड़ी में उत्पन्न हुए चार चक्रवात सेट बांग्लादेश के तटीय जिलों की तरफ बढ़े थे। महागठबंधन की उम्मीदों पर हम और VIP ने फेरा पानी। Bihar विधानसभा चुनाव के चुनाव परिणामों के बाद NDA की तरफ से नई सरकार बनाने की कवायद की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ जोड़ तोड़ की सियासत शुरू हो गई है। महागठबंधन को लगता है कि अभी भी उनके पास सरकार बनाने की संभावना मौजूद है और अगर उनके पुराने साथी जीतन राम मांझी और विकासशील इंसान पार्टी अगर उन्हें सपोर्ट कर दे तो सरकार बनाई जा सकती है। हालांकि जीतन राम मांझी ने सभी कयासों पर विराम लगाते हुए साफ कह दिया है कि कुछ भी हो जाए Nitish Kumar के साथ बने रहेंगे। इसके साथ ही विकासशील इंसान पार्टी के मुकेश सहनी ने भी साफ कर दिया है कि पहले तेजस्वी यादव ने उन्हें धोखा दिया था और अब उप मुख्यमंत्री बनाने का ऑफर दे रहे हैं। राजद ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर साधा निशाना। राष्ट्रीय जनता दल ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन आरोप लगाते हुए कहा कि वो अगर काम करते तो उन्हें छल नहीं करना पड़ता और भाजपा को अपनी बैसाखी नहीं बनानी पड़ती। जिसके तहत राजद की तरफ से ट्वीट कर कहा गया है कि नीतीश जी बार बार दोहराते हैं कि हम सिर्फ काम करते हैं और पूरे Bihar के नागरिक यह सोच सोच कर परेशान होते हैं कि नीतीश जी कौन सा काम करते हैं, कहाँ और कब काम करते हैं। Nitish Kumar पर निशाना साधते हुए राजद ने आगे कहा कि अगर वो काम करते हैं तो जीतने के लिए छल नहीं करना पड़ता। पंचायती राज विभाग में अंकेक्षक के लिए 18 तक आवेदन करने की मिली छूट। पंचायती राज विभाग में Bihar पंचायत अंकेक्षक सेवा ने अभ्यर्थियों के लिए संभावनाओं के रास्ते खोल दिए हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अंकेक्षक बनने के लिए आवेदन की प्रक्रिया के लिए 18 नवंबर तक का समय दिया गया है। आपको बता दें, तीन सौ तिहत्तर पदों पर नियुक्ति के लिए जारी किए गए विज्ञापन में अनारक्षित के लिए डेढ़ सौ, आर्थिक रूप से कमजोर को सैंतीस, एस सी एस टी को तेरह, टीवीसी को सड़सठ, बीसी को पैंतालीस, बीसी महिलाओं को ग्यारह पदों पर नियुक्ति की जाएगी। इसके अलावा स्वतंत्रता सेनानियों के पोता पोती नाती नतनी के लिए सात सीटें रखी गई हैं। वहीं दिव्यांगों के लिए पंद्रह पद सुरक्षित है। आवेदन के लिए सामान्य भर्ती के लिए छह सौ रुपये, आरक्षित श्रेणी के लिए डेढ़ सौ रुपये शुल्क रखे गए हैं। आपको बता दें, BPSC ने अंकेक्षक नियुक्ति के लिए तीन चरणों में परीक्षा देने का ऐलान किया है। यह प्रारंभिक लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर लिए जाएंगे।
मुख्यमंत्री उम्मीदवार को लेकर साथ ही नई सरकार के गठन को लेकर NDA की अहम बैठक होगी आज। Bihar में नई सरकार के गठन को लेकर NDA के चारों घटक दल जदयू, भाजपा, हम और VIP के विधानमंडल दल की बैठक आज होने वाली है, जिसमें नेता का चयन होगा। शुक्रवार को राजधानी Patna में एक अन्य मार्ग पर चारों दलों की बैठक के बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने खुद NDA की इस बैठक के बारे में मीडिया को जानकारी दे दी थी। उन्होंने बताया था कि पंद्रह नवंबर को दोपहर साढ़े बारह बजे NDA के चारों दलों के विधानमंडल दल की संयुक्त बैठक होगी। इसमें NDA विधानमंडल दल के नेता का चुनाव होगा। साथ ही सरकार गठन को लेकर सारे निर्णय इसी बैठक में लिए जाएंगे। इतना ही नहीं, पंद्रह को ही राज्यपाल को समर्थन पत्र सौंपा जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार इस बैठक में यह दल NDA के चुने जाने वाले नेता के नाम पर चर्चा करेंगे। साथ ही उनके नेतृत्व में सरकार गठन के लिए राज्यपाल को सौंपे जाने वाला पत्र भी तैयार करेंगे। पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में 25 नवंबर से होगी पीजी की परीक्षा। पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में शैक्षणिक कार्य काफी पीछे चल रहा है। कोविड 19 और चुनाव को लेकर शैक्षणिक व्यवस्था पर बुरा प्रभाव देखने को मिला है। फिलहाल यहां नामांकन की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन पुराने छात्रों को नियमित करने के लिए परीक्षा की तैयारी की जा रही है। विश्वविद्यालय की तरफ से कैलेंडर को पटरी पर लाने के लिए सभी प्रमुख परीक्षाओं की तारीख जारी कर दी गई है, जिसके तहत 25 नवंबर से पीजी की परीक्षाएं शुरू होने वाली है। स्नातक स्तर की परीक्षाएं 5 जनवरी से शुरू हो रही हैं। विश्वविद्यालय की तरफ से जारी परीक्षा कैलेंडर के अनुसार स्नातक, पीजी एवं व्यावसायिक पाठ्यक्रम के सभी कोर्स की परीक्षाओं की तारीख जारी की गई है। मुख्य परीक्षा 25 नवंबर से शुरू होगी, जो कि 21 जनवरी तक जारी रहेगी। परीक्षा जल्द खत्म करने को लेकर दो पेपर की परीक्षाओं के बीच में गैप या एक या दो दिन ही दिए जाएंगे या फिर नहीं दिए जाएंगे। Patna में एक दिया शहीदों के नाम कार्यक्रम का हुआ आयोजन। राजधानी के कारगिल चौक पर एक दिया शहीदों के नाम कार्यक्रम का आयोजन बीते दिन करवाया गया था, जिसमें Bihar भाजपा के नेता मंत्री प्रेम कुमार और प्रमोद कुमार ने हिस्सा लिया था। साथ ही शहीदों के नाम उन्होंने दिए भी जलाए थे। इस अवसर पर भाजपा विधायक अरुण सिंह, जदयू नेता कमल ने Patna सहित कई भाजपा और जदयू के नेताओं ने दिया जलाकर वीर शहीदों को श्रद्धांजलि दी, साथ ही नमन भी किया। भाजपा नेता प्रेम कुमार ने बताया कि प्रधानमंत्री के आह्वान पर बीते दिन सीमा पर शहीद होने वाले वीर शहीदों को एक दिया जलाकर हमने श्रद्धांजलि दी है, जो भारत माता के सच्चे सपूत है और भारत माता की रक्षा करने के लिए अपनी कुर्बानी दे गए हैं। जदयू ने भाजपा पर चिराग पासवान के खिलाफ कदम उठाने के लिए बढ़ाया दबाव। चिराग पासवान के लिए बहुत मुश्किलें बढ़ने वाली है, क्योंकि अब जदयू ने भाजपा पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार लोजपा ने जिस तरह से जदयू कैंडिडेट के खिलाफ उम्मीदवार देकर हराने का काम किया है, इसको लेकर जदयू अब आक्रामक हो गई है। जदयू अब खुलकर भाजपा पर दबाव बनाने का काम कर रही है। कुछ दिनों पहले मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने चिराग का नाम लिए बगैर चिराग पर निशाना साधते हुए कहा था कि भाजपा को इन सारी बातों की समीक्षा करने की जरूरत है। इसके बाद बीते दिन जदयू के वरिष्ठ नेता विजय चौधरी ने यह कहकर स्पष्ट कर दिया कि भाजपा लोजपा पर सख्ती दिखाए। उन्होंने सीधे तौर पर लोजपा सुप्रीमो चिराग पासवान पर कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने कहा है कि नतीजे अपेक्षा के अनुरूप नहीं आए हैं। इस बार लोजपा ने जदयू उम्मीदवारों को हराने का काम किया है।
Bihar के छह उम्मीदवारों के दोबारा मतगणना के आवेदन हुए खारिज। भारत निर्वाचन आयोग ने हाल ही में Bihar विधानसभा चुनाव में दोबारा मतगणना की मांग करने वाले उम्मीदवार के आवेदन को रद्द कर दिया है। निर्वाचन आयोग की माने तो ग्यारह सीटें ऐसी हैं जहां जीत और हार के बीच का अंतर एक हज़ार वोट से भी कम था। ग्यारह उम्मीदवार में से छह मतगणना से संतुष्ट नहीं थे और उन्होंने रिटर्निंग अधिकारियों के फैसले की चुनौती दे दी थी। जिसके बाद 10 नवंबर को ही अपने मीडिया ब्रीफिंग के दौरान चुनाव आयोग ने दोबारा मतगणना के लिए नियम के बारे में स्पष्ट बताया था। साथ ही यह भी बताया था कि यदि रिजेक्टेड पोस्टल बैलेट वोटों की संख्या जीत और हार के बीच अंतर से कम है तो दोबारा मतगणना कराई जा सकती है, जिसके बाद शक्ति सिंह यादव ने चुनाव आयोग से ईवीएम, वीवीपैट और डाक मतपत्रों की दोबारा मतगणना की मांग की थी। वो जनता दल यूनाइटेड के कृष्ण मुरारी शरण से केवल बारह वोट के अंतर से हार गए थे। तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar को भाजपा का बैसाखी बनने के पीछे की मांगी वजह। Bihar विधानसभा चुनाव के बाद राजद के आरोप थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। राजद ने हाल ही में ट्वीट जारी करते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधा है, जिसके तहत राजद ने ट्वीट कर कहा कि नीतीश जी बार बार दोहराते रहते हैं कि हम सिर्फ काम करते रहते हैं और पूरे Bihar के नागरिक सोच सोच कर परेशान हो जाते हैं कि कौन सा काम करते हैं, कब कब काम करते हैं। अगर काम करते हैं तो जीतने के लिए छल क्यों करना पड़ता है, भाजपा को बैसाखी क्यों बनाना पड़ता है, चुनाव में नकारे क्यों जाते हैं। आपको बता दें तेजस्वी यादव लगातार मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधते नजर आए हैं। अखिलेश ने Bihar चुनाव नतीजों पर उठाए सवाल। पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने Bihar विधानसभा चुनाव के नतीजों पर सवाल उठाया है, जिसके तहत उन्होंने शनिवार को इटावा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि महागठबंधन को जनता ने समर्थन दिया है, पूरा समर्थन जनता का उनके साथ हर सीट पर लगभग जीत गया है। इतना ही बड़ा धोखा लोकतंत्र में किसी के साथ नहीं हुआ होगा जितना बड़ा धोखा भाजपा ने वहां के लोगों के साथ किया है और महागठबंधन को बेईमानी से हराया है। उन्होंने यह भी कहा कि Bihar में चुनाव भाजपा के मशीनरी का दुरुपयोग करके जीता गया है और जीतेंगे भी क्यों नहीं, प्रशासनिक अधिकारी खुद वोट मांग रहे थे। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने पंडित जवाहरलाल नेहरू को दी श्रद्धांजलि। बीते दिन दिवाली के साथ साथ बाल दिवस भी पूरे देश में मनाया गया, जिसके बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को श्रद्धांजलि अर्पित की है। इस दौरान उनके साथ जदयू के अन्य नेता भी मौजूद रहे। इसके साथ ही पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की जयंती को लेकर Patna जिला प्रशासन की तरफ से स्टेशन गोलंबर पर राज्य के समारोह का आयोजन किया गया था। Patna डीएम कुमार रवि सहित कई अधिकारी ने पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर पूर्व प्रधानमंत्री को याद किया। आकाश चोपड़ा ने गौतम गंभीर से पूछे सवाल। आईपीएल का सीजन अब खत्म हो चुका है। हालांकि आईपीएल में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के खराब प्रदर्शन को लेकर के भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर ने विराट कोहली की कप्तानी पर सवाल उठाए थे, जिसके बाद अब Hindi कमेंटेटर आकाश चोपड़ा ने विराट कोहली का पक्ष लिया है। आकाश चोपड़ा ने कहा है कि गौतम गंभीर को लगता है कि रोहित शर्मा को भारतीय टी टीम की कप्तानी ना बनाया जाना देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि रोहित आईपीएल के सबसे सफल कप्तान है। लेकिन मेरा एक सवाल है कि क्या अगर रोहित शर्मा को आरसीबी की टीम दी जाती जो कि विराट कोहली के पास थी, तो क्या वो मुंबई की तरह पांच टाइटल में से दो या तीन या चार टाइटल जीत पाते? रोहित कप्तान के तौर पर लाजवाब है, मुझे वो पसंद है, लेकिन क्या मुंबई इंडियंस की सफलता भारत के बराबर है? यह मेरा सवाल है। सिर्फ अगर कोहली की टीम बढ़िया नहीं करती है, इसका मतलब ये नहीं कि इसमें कोहली की गलती है। भारत में पबजी लॉन्च होने के लिए है तैयार। भारत में पबजी यूजर के लिए खुशखबरी। भारत सरकार की तरफ से यूजर डेटा की सिक्योरिटी और प्राइवेसी को लेकर भारत में प्रतिबंधित किया गया पबजी गेम अब एक नए रूप में भारतीय बाजार में वापसी की तैयारी में जुट गया है। गुरुवार को पबजी कॉर्पोरेशन ने कहा है कि भारत में नया game PUBG mobile India launch किया जाएगा। बता दें कि बीते दिनों भारत सरकार ने यूजर डेटा की सिक्योरिटी और प्राइवेसी पर चिंता जाहिर की थी और कई सारे चाइनीज ऐप्स पर बैन लगा दिया था। बैन किए गए ऐप्स की लिस्ट में भारत में खासा पसंद किए जाने वाला गेम पबजी भी शामिल था, जिसे चाइनीज कंपनी टेंसेंट से पार्टनरशिप के चलते बैन किया गया था। दीपिका पादुकोण ने पति रणवीर सिंह के साथ शेयर की तस्वीर। दीपिका पादुकोण रणवीर सिंह ने बीते दिन शादी के अपने दूसरी सालगिरह मनाई है। वहीं इस मौके पर दीपिका ने रणवीर के साथ फोटो शेयर करते हुए एक स्पेशल मैसेज लिखा, जिसके तहत उन्होंने फोटो शेयर करते हुए लिखा, एक फली में दो मटर, हैप्पी एनिवर्सरी, तुम मुझे पूरा करते हो। बता दें कि दीपिका और रणवीर ने 14 नवंबर 2018 को इटली में शादी की थी। दोनों ने सिंधी और कोंकणी रीति रिवाज से शादी की थी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण ने रामलीला, पद्मावत और बाजीराव मस्तानी जैसी फिल्मों में साथ में काम किया है। इनकी प्रेम कहानी रामलीला के दौरान शुरू हुई थी। दीपिका और रणवीर दोनों फिल्म तिरासी में साथ नजर आने वाले हैं। इस फिल्म में रणवीर कपिल देव का किरदार निभा रहे हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 14 नवंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम उनचास हजार नौ सौ पचास रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पचास हजार नौ सौ पचास रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो तिरसठ हजार तीन सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत तिरासी दशमलव आठ दो रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक शून्य रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है बबलू कुमार शर्मा, संदीप कुमार, अजय कुमार यादव, विकास कुमार, सुरेश शाह, विकास कुमार, विवेक कुमार सिंह, प्रियंका भारती, नेहा सिंह, विकास कुमार बंधु झा, रणधीर कुमार पासवान, चंदन कुमार, विवेक कुमार सिंह, रविंद्र पासवान, मनोज कुमार, विजय यादव, सुदामा यादव। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आज होने वाले NDA की बैठक में मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवारी भाजपा जदयू में से किस पार्टी के उम्मीदवार को मिलनी चाहिए? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।